आप देख रहे हैं गौड तक जिसमें हम आपको बताएंगे कि एक्टर गोविंदा अस्पतार से डिस्चार्ज हो गए हैं एक अक्टूबर को पैर में गोली लगने के बाद उन्हें मुंबई की क्रिटी केयर अस्पताल में भट्ती करवाया गया था सर्जरी करके गोविंदा के पैर से गोली निकाली गई और आईशियो में रखा गया कई फिल्मी सितारे गोविंदा से मिलने अस्पताल पहुंचे आपको बता दें कि गोविंदा वेलचेर पर अस्पताल से बाहर आये साथ में पत्नी सुनिता और परिवार के अन्य लोग भी सामिल थे उन्होंने हाथ हिला कर फैंस का अभिवादन किया आपको बता दे कि सभी का सुक्रिया अदा किया फैंस का हुजुम देख गोविंदा भाउक हो गए और नम आखों से दुआओं के लिए सुक्रिया अदा किया धन्यवा दोस्तों इस कबर को लिकर आपका क्या किना कमिट बॉक्स में जुरूब बताएं और अगर आप मारी चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब कीजिए बेल आइक दमाजिस से कोई भी नहीं अप्टी डाप तक पौन सके